ये आकरी चुनाव है, मोदी अगर फिर से आये, तो नहीं चुनाव होंगे, नहीं करने देगा, और डिक्टेटर सी पाएगे। त्यार बाद अहीं रश्या जेऊ साशन थशे, राष्ट्रपती नी एकत चुटणी थशे, इटलूज नहीं तेमने कहुँँ के भाजब अने आरेसेस जैर छे, ते आपनने अधिकारों थी वन्चीत राखे छे, जो लोग सबा चुटणी बाद मोदी सत्ता मां आवशे, तो ताना शाही थशे, कोई लोग साही नहीं बचे, अले कोई चुटणी नहीं थाए, तो पहला मलेका आर्जुन खड़गे शुकाये चे तेजाम बढ़िए. आपको और एक बात कहिता हूँ, यह आकरी चुनाव है, मोदी अगर फिर से आये, तो नहीं चुनाव होंगे, नहीं करने देगा, और डिक्टेटर्स ही पाएगी. तुम मानो या नो मानो, अभी भी देख रहे हैं आप, फरसुई हमारे पास के, एक नेता को उदर लेके गए, इंडिया का, गटवन्नन का, कोने हैं? देखो, एक एक को, नोटीस देना, डराना, दमकाना, उसकी दोस्ती अगर नहीं चोड़ेंगे, फिर हम देख लेंगे. डर के कोई दोस्ती छोड़ रहा है, कोई पार्टी छोड़ रहा है, कोई गटवन्न छोड़ रहा है, हरे, इतने डरपूक लोग अगर रहें, तो क्या ये मुल्क बचेगा? क्या ये समिदान बचेगा? क्या ये डमोकरसी बचेगी? इसलिए आखरी चांस है आपको, वोड़ देने का, इसके बाद कोई वोड़ नहीं देगा, क्योंकि ये पुटीन, रसियन पुटीन का जो प्रिसिडेंट एलेक्शन होता ना, वैसा ही होते चले जाएंगे. द्यान में आ रहा आपको, इसके बाद में चुनाओ, ओने अपनी ताकत के उपर, वो चलाएंगे, चुनके आएंगे, 200 लाएंगे, 300 लाएंगे, 400 लाएंगे, 500 लाएंगे, अगर हमारी सब 500, 543 है, तो उसको बढ़ा के फिर 600 भी बना लेंगे. तो ये समिदान की रक्षा करना, डेमाकरसी की रक्षा करना, एलेक्शन बार-बार होना, चुना होना, इसकी जुम्मेदारी आपके उपर है. आप अगर चाहते हो, तो डेमाकरसी बच सकती है. अगर आप नहीं चाहते हो, गुलाम रहना चाहते हो, तो फिर आपकी मर्जी. आनि साथेद नितिश कुमार ना एंडी एमा सामिल थवा परपन गॉंग्रेस अध्यक्ष मलिकार जुन खडगे निवेदन आपि तेमने कहू के एक व्यक्ति ना अलग थवा थी महा गडबंधन नवडू थतू न थी आपडे भाजपने हरा विशू तो तमारू आम आमले के शायर करों